Hello everyone, target with alok के मंच पर एक बार फिर मैं डीके तिवारी आपका स्वागत करता हूँ। और आज हम चर्चा करेंगे Animal Kingdom के बारे में उन बेसिक बातों की जिसको जानने के बाद आपका पूरा डर, जो भी भय है कि Animal Kingdom बहुत कठिन है, बहुत बड़ा है, बहुत अधिक रटना पड़ता है, ये सारी बातें आपको अपने अंदर से गायब होती नजर आएँगी। तो शुरुआत करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि Animal Kingdom को समझने के लिए, बेहतर ढंग से जानने के लिए कौन सी चीजें आवश्यक हैं। तो आइए सबसे पहले Animal Kingdom को पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं तो हम यहां देखेंगे कुछ बेसिक्स। बेसिक्स पहले तो एक छोटी सी बात दिमाग में रख लीजिए कि Animal Kingdom और प्लांट किंगडम दो अलग-अलग बने। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है, सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है, बहुत सारे सिस्टम्स हैं। ये सब हुए क्यों? आखिर क्लासिफिकेशन का पर्पस क्या है? हमारे नेचर में क्लासिफिकेशन शामिल है, आप इस बात को समझें। हम तय कर लेते हैं कि पार्टी में जाना है तो ये कपड़ा पहनना है, सब्जी लेने जाना है ये कपड़ा पहनना है, सोएँगे तो ये कपड़ा पहनेंगे। अब खाने के नाम पर सुबह ये खाना अच्छा लगता है, शाम को ये खाना अच्छा लगता है। कहां क्लासिफिकेशन नहीं किया है भाई आपने? एवरीवेयर, हर जगह क्लासिफिकेशन आपने कर रखा है, वर्गीकरण कर रखा है। अब जब ये हर जगह क्लासिफिकेशन है तो कारण भी है कि नहीं है? आप बताइए, पार्टी में आप एक पर्टिकुलर वो ड्रेस पहन के जाएँगे जिसे पहन के सोना होता है, या आपको सब्जी मंडी जाना है और वहाँ से आपको बोरा लाद करके ले आना है पीठ पर मान लीजिए, तो क्या आप चाहेंगे कि आप कंप्लीट सूट में बढ़िया से सूटेड बूटेड होकर के इत्तर वित्तर लगा के जाएँ बाकायदे? आई होप कि आप समझ रहे होंगे कि कारण है, आपने जो स्वयं का क्लासिफिकेशन किया है, पुस्तकें आपको ढूंढनी है तो आप डेफिनेटली उन आलमारियों में जाएँगे जहाँ पर आप पुस्तकें रखते हैं। दादी माँ का पुराना वाला बक्सा खोलने का प्रयास तो नहीं करेंगे। तो लाइक दैट थिंग्स कि आप क्लासिफिकेशन के बारे में समझें, और क्लासिफिकेशन जब भी किया जाएगा कोई ना कोई कारण होगा, रीजन मस्ट बी देयर। तो कारण क्या हो सकता है, वो कारण हम पहले हाईलाइट कर लेते हैं और उसके बाद हम जानते हैं कि एनिमल्स को कैसे फिर क्लासिफाई किया गया है।
और एक साथ और थोड़ी सी बात याद रखेंगे कि एनिमल्स के क्लासिफिकेशन का कारण जाना प्लस कितने फाइलम्स में आपने एनिमल्स को डिवाइड किया है, वो भी आपको याद रखना होगा थोड़ा सा तो आपको थोड़ा आसानी होगी। बहुत ज़्यादा बल्कि या हेडेक वाला टॉपिक न करते हुए इसमें हम एग्जाम्पल्स को थोड़ा सा कंसेंट्रिक रखेंगे, थोड़ा लिमिटेड रखेंगे। आप जब नोट्स बना रहे हो तो वहाँ थोड़ा स्थान रखिएगा, आपको और भी उदाहरण वहाँ लिखने पड़ेंगे। अभी हम सिर्फ़ बेसिक्स समझाने का प्रयास कर रहे हैं, इसलिए बहुत अधिक हम उदाहरण को रख करके या बहुत अधिक ज़्यादा गहराइयों को वहाँ पर शामिल करके हम विषय को बोझिल नहीं करना चाहेंगे। तो थोड़ा रिलैक्स होकर के देखते हैं कि Animal Kingdom के बेसिक्स को जानने का जब हम प्रयास करेंगे तो पहली बात मैं कहता हूँ आपको कि रीजंस ऑफ़ क्लासिफिकेशन आपको पता होना चाहिए। तो रीजंस ऑफ़ क्लासिफिकेशन, भाई कारण है ना, जानवर पौधे से अलग है, तो आपको पता है कि एक में लोकोमोशन होता है, एक में लोकोमोशन नहीं होता है, सिर्फ़ मूवमेंट होता है। और इस तरीके की तमाम बातें हैं जिसकी वजह से आपने पौधों को और जानवरों को अलग रखा, किंगडम एनिमेलिया और प्लांटी बना लिया। तो ऐसे ही यहाँ पर हम बात करेंगे चीज़ों की। तो पहला रीजन हो सकता है लेवल ऑफ़ ऑर्गेनाइजेशन। दूसरी बात, अभी इनके डिटेल्स भी पढ़ने हैं, हमने हल्का सा परिचय ज़रूर दे दिया था एक बार, लेकिन अब इसके डिटेल्स में हम जा रहे हैं, सारी बातों को समझने का प्रयास करेंगे। तो पहला तो हो गया कि लेवल ऑफ़ ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा, यानी संगठन का स्तर, जानवर का निर्माण किस तरह से हुआ है, उसके अंदर केवल कोशिकाएँ हैं या उसके अंदर ऊतक हैं या उसके अंदर अंग हैं या अंग तंत्र हैं, मीनिंग देयर बाय सेल है ओनली या फिर टिश्यूज भी हैं या फिर ऑर्गन है या ऑर्गन सिस्टम है, ये सब चीजों से किन से मिल करके वो एनिमल बना है, ये सब बातें हम देखेंगे। तो अभी पहले एक पॉइंट हुआ कि लेवल ऑफ़ ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा एनिमल का, ये हमने यहाँ पे जानने का प्रयास किया। अभी डिटेल देखते हैं। <clears throat> दूसरी चीज सिमेट्री ऑफ़ एनिमल। सिमेट्री, इसे हिंदी में सममिति कहते हैं। तो सिमेट्री क्या है ये भी डिटेल समझना होगा थोड़ा सा। नंबर थ्री, हमें पता होना चाहिए कि उसमें जो डेवलपमेंट होता है वो किस तरीके से होता है, और हमें ये पता होना चाहिए कि वो एनिमल जिसके बारे में हम यहाँ पर काम करने जा रहे हैं या जानना चाहते हैं उसके अंदर कुछ और चीजें हैं कि नहीं। विकास की बात हम कर रहे हैं, डेवलपमेंट की बात। तो पहले तो यहाँ एक छोटी सी चीज आते ही आ रही है, जर्मिनल लेयर्स। जर्मिनल लेयर्स, जनन स्तर कहते हैं इसे हिंदी में आप, ठीक है। जर्मिनल लेयर्स, जिसमें हम जानने का प्रयास करेंगे कि ट्रिप्लोब्लास्टिक है कोई एनिमल की डिप्लोब्लास्टिक है, द्विस्तरीय है अथवा त्रिस्तरीय है, इस तरह के शब्द भी हैं। तो हम ऐसे तमाम कठिन शब्दों को आज संपन्न करने जा रहे हैं, खत्म कर देंगे कंफ्यूजन के नाम पे उनको। नंबर फोर, आप देख सकते हो कि क्या ये जो एनिमल्स हैं इनमें सीलोम कैसा होता है। और सीलोम से भी पहले एक चीज देख लीजिए, इनका फेट ऑफ ब्लास्टोपोर क्या होता है। Fate of blastopore, blastopore, blastopore का भविष्य क्या होता है हम। और इसके बाद एक चीज और जो जरूरी हो जाती है, पांचवी बात यहां पर हमें जानना जरूरी है, और वो ये होता है कि आखिर इनके अंदर सीलोम की क्या व्यवस्था है, सीलोम के बेस पर। तो ये कुछ मूलभूत कारण यहां पर हैं जो बड़े पैमाने पर जितने किंगडम हैं उनके बाद जब आप एनिमल किंगडम में आते हो तो वहां पर इनके जो भी फाइलम है हम इंक्लूड कर सकते हैं यहां पर, अगर चाहें तो protozoa, protozoa, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, protozoa, Porifera, Coelenterata, Ctenophora. इसके बाद प्लेटीहेलमिन्थीस, एस्कहेलमिन्थीस, इन्हें नीमेटोड भी कहते हैं, नीमेटोड्स, एनेलिडा, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, और इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा। तो भाई इतने फाइलम हैं, तो इतने फाइलम आपके पास हैं जिसमें से आप Protozoa, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata और हेमिकॉर्डेटा, इन सारे फाइलम्स को पहले तो आपको इनके नाम प्रयास कर लेने चाहिए बार-बार ताकि ये याद हो जाए। नहीं कर सकते तो हमारे साथ बने रहिए, हम इतनी बार इनके नाम आपके सामने बोलेंगे कि आपको याद हो जाएँगे। चीजें देख करके याद होती है, सुन करके याद होती है और लिख करके होती है। वो सारे काम आप हमारे साथ करेंगे और हम इसको अभी कई बार बोलने जा रहे हैं। प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, फिर Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, ये तीन साथ में बोलना एकदम, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, ये तीन फिर साथ में बोलना। कारण समझ में आएगा थोड़ी देर में, अभी नहीं। ये जो है इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा, कॉर्डेटा साथ में बोलिए, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का एक साथ बोलिए। और प्रोटोजोआ तो आपका अलग है। अगर आप फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में चले जाएँगे, कक्षा ग्यारह में प्रवेश करके बात करना चाहेंगे, तो आप कहेंगे यहाँ प्रोटोजोआ क्यों रख दिया, ये तो प्रोटिस्टा का मेंबर था। तो वो आपका वो लेवल इलेवेंथ ट्वेल्थ का था, अभी ये TGT/PGT के लेवल पर आप हैं, तो थोड़ा सा एनिमल्स को एक साथ ही करके एक बार पढ़ लीजिए, आपको चीजें थोड़ी ज्यादा अच्छी लगेंगी। अब मैंने जो चीजें आपसे कही कि पहला है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा, तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को डिटेल में थोड़ा सा देख लेते हैं। पहला पॉइंट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि संगठन का स्तर, ठीक है, ये संगठन का स्तर क्या है ये देखने का प्रयास करेंगे। पहला एक एक करके देख लेते हैं और अब आप इसको साथ में याद करने का प्रयास करेंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। पहला है सेलुलर लेवल, यानी कोशिकीय स्तर का संगठन। अच्छा एक मिनट, इसके पहले भी एक चीज मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं, बताना चाहता हूं, जरा सा उसको देख लीजिएगा कि इससे पहले भी एक चीज आप पढ़ लीजिए।
प्रोटोप्लाज्मिक लेवल, प्रोटोप्लाज्मिक लेवल। यहां थोड़ी सी बात आप हमसे समझिए कि अगर किसी जीव का निर्माण हुआ तो पहले कोशिका बनी होगी, क्योंकि सेल जो है संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है जीवन की। और सेल का निर्माण हुआ उससे पहले या उसके साथ लगभग जीव द्रव्य का भी निर्माण हुआ। विकास की प्रक्रिया में अगर जाएं, डेवलपमेंटल प्रोसेस को देखें, तो पहले जो पृथ्वी थी, आग का गोला, सूरज से टूटकर अलग हुई। अलग होने के बाद सारी चीजें गर्म, भयंकर उबाल, लोहा, सोना, चांदी, तांबा, सब पता नहीं क्या, ज्यादातर चीजें या तो गैसियस फॉर्म में या लिक्विड फॉर्म में थी। तो उनके बीच में रिएक्शंस होते गए और रिएक्शंस होते होते अलग-अलग तरह के कंपाउंड्स बने और फिर उनके बाद क्या हुआ, फिर से वो ब्रेक होते गए क्योंकि हीट बहुत ज्यादा थी। और धीरे-धीरे ये बातें बार-बार रिपीट होती रही और अल्टीमेटली प्रोटोप्लाज्म जैसी चीज बनी। ये जो प्रोटोप्लाज्म जैसी चीज बनी, उसके बाद उसके ऊपर एक लेयर लग गई। प्रोटोप्लाज्म जैसी चीज के बनने के बाद उसके ऊपर लेयर का लग जाना बिल्कुल वैसे ही है जैसे दूध को थोड़ी देर के लिए छोड़ दो तो मलाई की लेयर जम जाती है, जस्ट फॉर द प्रोटेक्शन। तो इसी तरह से कुछ हुआ। तो शुरुआत में क्या हुआ कि एक पदार्थ, लिक्विड, फ्लूइड, सेमी फ्लूइड, जो भी आप फिलहाल कल्पना कर सकें, नहीं तो जेली लाइक सोच लीजिए थोड़ा सा, तो उस तरह का कुछ था और उसके चारों तरफ एक पतली सी झिल्ली बन गई। तो ये क्या था कुल मिला के? प्रोटोप्लाज्म। अपने मूल स्वरूप में प्रोटोप्लाज्म है। तो मैं यहां पे कहता हूं प्रोटोप्लाज्मिक लेवल के लिए कि protoplasm, protoplasm remains as protoplasm. Protoplasm एक प्रोटोप्लाज्म के रूप में ही रह गया, not divided into the segments. अब ये क्या था थोड़ा सा देखिए। अगर ये प्रोटोप्लाज्म बना था और इसमें ऐसे टुकड़े हो जाएं, इसके कुछ हिस्सा इधर कुछ हिस्सा इधर, ये मैंने लगभग चार टुकड़े कर दिए या पांच टुकड़े कर दिए, तो अब ये जो अलग-अलग टुकड़े इसके हो गए, अब ये कहलाते थे सेल। इवोल्यूशन इसी तरह से हुआ है। मैंने आपको एक जनरल व्यू दिया है, डिटेल में इवोल्यूशन पढ़ेंगे आप और चीजें समझेंगे, लेकिन फिलहाल आप जान लें कि जीव के निर्माण की क्रिया में, यानी एनिमल के फॉर्मेशन की जो प्रोसेस रही है या प्लांट के फॉर्मेशन की प्रोसेस जो रही है, उसमें पहले सेल्स नहीं बने, पहले प्रोटोप्लाज्म जैसी चीज बनी या प्रोटोप्लाज्म ही बनी और उसके बाद उसके अंदर सेगमेंटेशन हुआ और फिर सेल्स बनी। तो प्रोटोप्लाज्म रिमेन्स एज प्रोटोप्लाज्म, इसको हम कहते हैं प्रोटोप्लाज्मिक लेवल। थोड़ा सा अपना लेवल भी उठाएँगे आप तो आपको बेहतर समझ में आने लगेगा, ठीक है। और कोई ऐसी बात नहीं करूँगा जो आपको समझ में ना आए आसानी से। एग्जाम्पल क्या होगा, एग्जाम्पल क्या करना है, ले लीजिए एप्पल खा लीजिए, क्या दिक्कत है। तो प्रोटोप्लाज्मिक लेवल, अगर कहीं आपको क्वेश्चन मिलता है कि इसमें कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है और प्रोटोप्लाज्मिक लेवल शब्द दिख जाता है, तो आप समझिए कि आपको वहाँ पर वो वर्ड का यूज करना पड़ सकता है। देखिए एग्जाम्पल देखने के बाद आप समझ जाएँगे। इसमें एग्जाम्पल क्या क्या है, एप्पल लिया है तो एप्पल में नाम लिख लेते हैं अमीबा, पैरामीशियम, प्लाज्मोडियम, लिशमानिया भी ले सकते हैं, और यू ये जो है एंटअमीबा। ये सारे फाइलम प्रोटोजोआ के मेंबर हैं। तो किस फाइलम के मेंबर? प्रोटोजोआ के। आपको कहीं पर अमीबा के बारे में ये शब्द सुनने को मिला होगा कि यूनिसेलुलर है, ठीक है भाई, एनसीईआरटीज में भी लिखा है कहीं कहीं यूनिसेलुलर वर्ड, हम उसको मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप देख लें कि जो यहाँ पर लिखेंगे आप देखेंगे, अगर कहीं पे अमीबा या पैरामीशियम या प्रोटोजोआ को लेकर के क्वेश्चन मिलता है और उसमें प्रोटोप्लाज्मिक लेवल शब्द दिया गया है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसको यहाँ पे सेलुलर लेवल मत लिखिए, अगर प्रोटोप्लाज्मिक लेवल वर्ड यूज किया है तो आप वहाँ जाएँगे। फिर अभी हम सेलुलर लेवल पे चलते हैं, तो चलिए प्रोटोप्लाज्मिक लेवल कंप्लीट हुआ यहाँ पे। अब हम देखते हैं number two, cellular level of organisation. Number two, cellular level, cellular level of organisation. ये जो सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पर हम कहेंगे कि protoplasm, protoplasm divided into segments, उसमें खंड हो गए, और इस तरीके से प्रोटोप्लाज्म की संख्या क्या हो गई, लेस हो गई ना भाई। प्रोटोप्लाज्म तो यहाँ ऐसे फैला हुआ था, अब ये भाग में बट गए, टुकड़ों में बट गए, तो इनकी संख्या क्या हो गई, लेस हो गई। और लेस हो गई का मतलब कि हम यहाँ पे लेस लिख लेते हैं एग्जाम्पल के लिए, चाहे तो डबल एस भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेस में क्या हो गया, ल्यूकोसोलेनिया, यूप्लेक्टेला, साइकॉन, और इसी से एक और नाम आ जाएगा स्पंजिला। वैसे भी मैं कहूँगा कि आपने एप्पल खाया तो an apple a day keeps doctor away, तो आपकी प्रॉब्लम्स, बीमार होने की समस्याएँ लेस हो गई और आप सेलुलर लेवल तक डेवलप कर गए। कनेक्ट करिए, चीजें होंगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका हो जाएगा tissue level of organisation. Number three, tissue level of organisation. Tissue level of organisation में क्या होगा? तो सबसे पहले टिश्यू की डेफिनेशन जानिए। टिश्यू क्या है? अब बहुत सारी डेफिनेशन पढ़ रखी है आपने। संरचना एवं कार्य की दृष्टि से समान कोशिकाओं का समूह जिसे हम ऊतक कहते हैं। फिर संरचना, कार्य एवं उत्पत्ति की दृष्टि से समान कोशिकाओं का समूह जिसे हम ऊतक कहते हैं। माने group of cells similar in structure, function and origin. बहुत अच्छी डेफिनेशन है, मैं बिल्कुल मना नहीं कर रहा कि ये गड़बड़ है, मगर आप थोड़ा सा और देख लीजिए। यहाँ पे एक एग्जाम्पल आपके सामने मैं एक डायग्राम से समझाने की कोशिश करता हूँ। आप जरा सा देखेंगे कि ये मान लीजिए एक स्पंज है, अभी अभी पढ़ा आपने जो यहाँ पर ये जो पढ़ा कि सेलुलर लेवल है, ल्यूकोसेलेनिया, यूप्लेक्टेला, साइकॉन, स्पंजिला, ये सब कौन सा फाइलम है? ये सब पोरीफेरा फाइलम है। यानी पोरीफेरा फाइलम का कोई भी जानवर मिल जाए तो उसमें कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा? सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा। ठीक है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे हो गया। अब हम बात करते हैं <clears throat> जो अगली वाली चीज थी हमारी कि यहाँ पर हमने एक स्पंज बनाने की कोशिश की है। इसके अंदर यहाँ पर ये इस तरह से कॉलर सेल्स पाई जाती हैं। ये स्पंजेस में इनको हम कोएनोसाइट्स या कॉलर सेल्स कहते हैं। ध्यान दीजिएगा कि ये पूरी सेल्स एक जैसी है, आपकी परिभाषा समान कोशिकाओं का समूह, ये पूरी सेल्स एक जैसी है, ओरिजिन सेम है, फंक्शन भी सेम है। क्या इनको आप ऊतक कहेंगे? और अगर कहते तो इसके पहले सेलुलर लेवल में रखा गया है, नाम भी कोएनोसाइट्स है, साइट्स माने सेल होता है, तो गड़बड़ हो गई। और सुन लीजिएगा, समझ लीजिएगा, बहुत सारी कोशिकाएँ ऐसी भी हैं जिनके अंदर सामंजस्य इस तरह से देखने को मिल सकता है कि वो एक जैसा ओरिजिन हो, ठीक है मान लेते हैं, लेकिन संरचना एक जैसी है क्या सबकी? ब्लड क्या है? Fluid connective tissue. अब ब्लड एक तरल संयोजी ऊतक है और इस फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू में आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स है और भी चीजें हों। तो ये बेसिक तीन सेल्स की बात कर लें, इनके अंदर भी फिर क्लासिफिकेशन है, बात करेंगे। तो इसके अंदर कौन सी संरचनात्मक समानता है? तो इसलिए थोड़ा सा मैं आपको एक मॉडिफाइड बात बताता हूं, हमेशा के लिए याद रखिए कि ये चीज तो नहीं हो सकती। तो ये कॉलर सेल्स हैं, not a tissue, not a tissue, ये पहले तो आप जान लें, पहली बात। अब ये कॉलर सेल्स जो होते हैं ये टिश्यू नहीं है, एक सेल है। तो इसमें आपको ये भी जानने का प्रयास करना चाहिए कि वास्तव में टिश्यू है क्या। तो हम टिश्यू के बारे में अगर बताना चाहें तो टिश्यू का मतलब ग्रुप ऑफ सेल्स, अब वो समान है कि असमान है बाद में देखते रहेंगे। ग्रुप ऑफ सेल्स, एक जरूरी बात जिसके लिए इसको आपने ऊतक नहीं माना, इसको आपने सेल माना, टिश्यू नहीं माना। क्यों नहीं माना? क्योंकि group of cells with coordination should be there. Coordination, coordination का मतलब सामंजस्य, तालमेल। अब कोऑर्डिनेशन को समझने के लिए आप याद कर लीजिए कि जब आप फर्स्ट टाइम बाइसिकल चला रहे थे, सीख रहे थे, तो जब आपको ब्रेक लगाना होता था अचानक से, तो आपको देखना पड़ता था कि ब्रेक कहां पर है, और हाथ लगाया और खींच दिया ब्रेक। तब तक शायद लड़ भी लिए या गड्ढे में कूद भी लिए। कई बार घंटी बजाने के लिए भी कि घंटी बजा दिए बगल हो जाए भैया जी सामने हैं, तो पता चला घंटी देखा तब अंगूठा रखा तब दबाया आपने। तो ये सारे काम क्या थे, उस समय तक आपकी बॉडी में कोऑर्डिनेशन नहीं जनरेट हुआ था, तालमेल नहीं बना था। तो ये जो कोशिकाएँ हैं इसमें ये फ्लैजिला जैसा कुछ लगा हुआ है, ये सारे इस तरह से मूवमेंट करते हैं कि एक चीज अंदर आ रही थी उसको अंदर आना चाहिए था तो दूसरा ऐसे मार देगा उल्टा, वो बाहर चला जाएगा। कोई सब्सटेंस अगर मान लीजिए यहाँ पे आ रहा है, मान लीजिए कि एक सब्सटेंस है, ये आ रहा था, अब इस वाले सेल ने तो इस फ्लैजिला ने इसको नीचे ढकेला, तब तक ये इसके कांटेक्ट में आया, इसने इसको मार दिया, ये ऊपर चला गया। तो इस तरीके की चीज है, मतलब कोऑर्डिनेशन नहीं है। तो ग्रुप ऑफ सेल्स जिसमें कोऑर्डिनेशन हो वो टिश्यू होते हैं। बाकी लिखी लिखाई परिभाषाएँ अपनी जगह सही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
और अब आपने दो काम कर लिया, अब उदाहरण की बारी आती है। आपने दो काम कर लिया बच्चे, क्या क्या कर लिया? आपने देख लिया कि आपने सबसे पहले एप्पल खाया और आपकी सेहत। तो बात आती है उदाहरण की कि यहाँ पर एग्जाम्पल कौन सा लेंगे, कौन सा होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि आपने सबसे पहले एप्पल खाया, आपकी समस्याएँ कम हो गई सेलुलर लेवल पे आते आते, और इसके बाद आपकी जब समस्याएँ कम हो गई तो आप बहुत प्रसन्न हो गए, और जब बहुत प्रसन्न हो जाते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं, इतना एप्पल खा लिया, बीमारी नहीं हो रही है, तो आप बहुत खुश हो गए और खुश होकर के नाचेंगे और कहेंगे आहो आहो। और जब आहो आहो कहेंगे तो हम वही लिख देते हैं ए एच ओ। अब ये आहो से क्या क्या है, तो आहो में हो गया आपका Aurelia, Aurelia, hydra and Obelia. ये तीन नाम आप याद रख ले। यहां से आपको फाइलम भी याद कर लेना चाहिए, ठीक है। अब ये क्या हो गए, आप एक बार फिर से चेक कर लीजिए। आपने एक बार प्रोटोजोआ देखा, पोरीफेरा देखा, अब ये तीसरा नाम जो आया ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीसरा फाइलम। याद करिए मैंने लिखा था, यहां देखिए हमने प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा। तो अब हम तीसरे फाइलम पे आ गए जिसका नाम क्या हो जाएगा, सिलेंटेरेटा। और तीसरा ही नहीं, सिलेंटेरेटा और टीनोफोरा चौथा भी, ये भी इसी में आ गया। तो आपने लगभग चार फाइलम के कैरेक्टर इस तरीके से एक साथ देख लिए, ठीक है। आपने देख लिया प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, और अभी हम सिर्फ पहले पॉइंट पे चल रहे हैं। तो वापस आते हैं और यहां देखते हैं। तो ये चीज हमारा जो है क्लियर हो गया कि टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। इसके बाद अगला आता है चौथा point, organ and organ system level of organisation. तो organ and organ system level of organisation, तो organ and organ system level of organisation, level of organisation. तो ये लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे थे हम लोग। ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या organ system level of organisation. तो प्लेटीहेलमिन्थीज अगला फाइलम है जिसमें ऑर्गन है। अब ऑर्गन क्या है, तो जो टिश्यूज से मिलके बना है, सेल से मिलके बना वो हो गया टिश्यू, और टिश्यू से मिलके बना ऑर्गन, और ऑर्गन से मिलके बना ऑर्गन सिस्टम। मगर एक जरूरी बात क्या रह गई, कोऑर्डिनेशन, सामंजस्य, तालमेल, ठीक है। तो ऑर्गन मींस Group of tissue with coordination, और वही ऑर्गन सिस्टम क्या है? Group of organ with coordination. तो अब बार-बार लिखने का कोई मतलब नहीं है, आप समझ गए। तो ऑर्गन सिस्टम के लिए जो एग्जाम्पल आपके पास है उसको देख लीजिए, तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज। प्लेटीहेलमिन्थीज, यहां से आपका ऑर्गन सिस्टम बन गया। मतलब ज्यादा ना याद रखें तो फ्लेम सेल्स याद करें, ज्वाला कोशिकाएं, ठीक है, यहां से मिलने शुरू हो गए, ठीक है। और कुछ लोग इसको ऑर्गन सिस्टम भी मान लेते हैं, अब वो उनकी बात है, बट जो रिकॉग्नाइज्ड या एनसीईआरटी वाली बुक्स हैं उनमें आपको यही मिलेगा ऑर्गन लेवल। तो आप देख लीजिएगा क्वेश्चन के हिसाब से आपको जो समझ में आए वहां पर, अगर ऑर्गन सिस्टम प्रिविलेज दे रहा है वहां पर तो आप देख सकते हैं। इसके बाद ऑर्गन सिस्टम की बात करें तो प्लेटीहेलमिन्थीज के बाद कौन-कौन बचा भाई, जरा चेक करो। प्लेटीहेलमिन्थीज यहां पर है और इसके बाद ये जितने बचे एस्केलमिन्थीज से कॉर्डेटा तक, ठीक है, ये सारे के सारे एस्केलमिन्थीज से कॉर्डेटा तक सारे के सारे ऑर्गन सिस्टम लेवल में आ जाएंगे। तो ऑर्गन सिस्टम लेवल का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? एग्जाम्पल एस्केलमिन्थीज से लेकर के फाइलम कॉर्डेटा तक सारे आ जाएंगे, ठीक है। अब आपको करना क्या है कि फाइलम कॉर्डेटा तक सारे आ जाएंगे, मैंने ऐसे लिख दिया है, आप ऐसे ना लिखें, आप Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, कुछ इस तरीके से लिखें, तभी आपको बेहतर तरीके से चीजें याद होंगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका organ system level of organisation, यहां से पूरा होता है। तो हमारा पहला पॉइंट यहां पे समाप्त होता है जो हम लोगों ने तय किया था पढ़ने के लिए, उसमें से कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है। अब हम यहां पर सिमेट्री देखने का प्रयास कर सकते हैं, दूसरा point. First point is over here. Now second, symmetry of the animal. Symmetry of animal, Hindi में इसे सममिति कहते हैं। सिमेट्री यानी कि सममिति, मतलब ऐसी कौन सी लाइन है जहां से किसी जीव को हम काटें तो उसके दो समान भाग बन जाएं, मिरर इमेज की तरह।
बेहतर समझने के लिए हमें आप देखिए, अगर इस तरीके से किसी इंसान को ऐसे काटा जाए, इस तरह से, समझ रहे हैं, मतलब फ्रॉम दिस पॉइंट ऐसे वर्टिकल लाइन में ऊपर से नीचे ऐसे ऐसे अगर कट किया जाए तो देखिए राइट हाफ में one hand, one ear, half nose, one eye, one leg, यहां से भी वही चीज, कुल मिला के दोनों साइड में लगभग बराबर चीजें हैं। अच्छा, एक्सटर्नली ही इसे देखिएगा, इंटरनली नहीं कि भैया हार्ट तो लेफ्ट साइड है, क्या बता दिए, नहीं, एक्सटर्नल फीचर की बात है, ध्यान दे, ठीक है। तो एक्सटर्नली हम जो है किसी ऑर्गेनिज्म को कट करें और उसके दो इक्वल हाफ बन जाएं। अब ऑर्गेनिज्म को हम कट करते हैं तो उसको कहते हैं सेक्शन। क्या कहते हैं? सेक्शन करना। तो पहले एक छोटी सी चीज यहां जान लेते हैं कि एक ऑर्गेनिज्म अगर है, मान लीजिए ये, तो इसे हम कितने तरीके से काट सकते हैं। इसे हम काट सकते हैं ऊपर से नीचे, इसे हम काट सकते हैं ऐसे, इस तरह से कट करिए या इस तरह से कट करिए या फिर इस तरीके से कट करिए। ये तीन तरीके हो सकते थे। तो ये वर्टिकल सेक्शन हो गया, वर्टिकल सेक्शन जिसको आप वीएस कह लीजिए। ये ट्रांसवर्स सेक्शन हो गया जिसे आप टीएस कह लीजिए। ये ऑब्लिक सेक्शन हो गया यहां पर, ये वाला ऑब्लिक माने तिरछा काट दिया, ऑब्लिक सेक्शन, ठीक है। आप ओएस भी लिख सकते हो फिलहाल के लिए। तो इस तरीके से हम किसी ऑर्गेनिज्म को काटें और उसके दो बराबर भाग बन जाएं तो इसे हम कहते हैं सिमेट्री उसके अंदर है। और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम कहते हैं कि उसके अंदर सिमेट्री नहीं है। तो पहले तो सिमेट्री के बेस पर टू टाइप्स या टू कैटेगरी ऑफ एनिमल्स हो सकते हैं। पहला एसिमेट्रिकल और दूसरा सिमेट्रिकल। अच्छा, आप एक लिए एक प्रश्न रह गया कि सिमेट्री के बारे में तो कुछ लिखा ही नहीं, चलिए वो भी देख लेते हैं। सिमेट्री का मतलब ऑर्गेनिज्म can be divided, ये थोड़ा नजदीक नजदीक है तो ये organism can be divided into two equal halves, equal halves via a single plane. अब वो चाहे ऑब्लिक प्लेन हो, चाहे ट्रांसवर्स प्लेन हो, चाहे लॉन्गिट्यूडनल प्लेन हो, मगर एक सीधी रेखा होनी चाहिए जहां से उसे आप काटें और उसके दो समान भाग बन जाएं, टू इक्वल हाफ। ठीक है, एक लड्डू बीचों बीच कहीं से भी काट दीजिए, बन गया दो हिस्सा। अब किस जगह से काटा गया उसके बेस पे फिर हम सिमेट्री को डिवाइड करेंगे। पहले तो एसिमेट्रिकल, ए माने नॉट, सिमेट्री तो जानते ही हैं, कल लगा है मतलब सिमेट्री बियर करने वाले, सिमेट्री धारण करने वाले। तो अगर उनके अंदर सिमेट्री नहीं है तो कहेंगे एसिमेट्रिकल एनिमल्स। सो इसके लिए एक बात कह सकते हैं कि can't divided into two equal halves, can't divided, बस इतना ही रखने दीजिए, लंबे लंबे आंसर तो लिखना नहीं, ऑब्जेक्टिव करना है। तो कांट डिवाइडेड, बाकी डिवाइडेड अगर होगा तो कैसे होगा, into two equal halves via single plane. ये बात यहां पे काउंट कर जाती है। तो कांट डिवाइडेड इस तरह से आप कर लेंगे। तो इन्हें दो इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं कर सकते। एग्जाम्पल कहां से आएगा, तो मोस्ट ऑफ द स्पंजेस, ठीक है, स्पंजेस हो गए। एग्जाम्पल के लिए कलर चेंज कर दे, स्पंजेस यानी पोरीफेरा में आ गए। स्पंजेस के अलावा आप अमीबा का नाम ले सकते हैं। अब ऐसे आप चलेंगे तो बहुत सारी चीजें आपको अलग-अलग मिलेंगी, अलग-अलग फाइलम से यहां पे बात आएगी। हर जगह एक दो एक्सेप्शन होते हैं तो इसमें भी हो सकते हैं। तो फिलहाल आप इतना जान लें कि एक जानवर मान लीजिए आपके पास ये रखा है इस तरीके से। अब आप इसको कौन सी लाइन से काट दो कि इसके दो इक्वल हाफ हो जाए, जरा सोच के देखो, बड़ा मुश्किल काम होगा। चाहे ऐसे काटो, चाहे ऐसे काटो, चाहे ऐसे काटो, किसी भी लाइन से काटो, दो समान भाग नहीं बनेंगे। और दो समान भाग का मतलब जान लीजिए कि आपने अपना ये हाथ ऐसे दिखाया, शीशे में दिखा जो हाथ वो ऐसा दिखा आपके दूसरे हाथ के जैसा, और दोनों एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर सकते हैं। यही होता है सिमेट्री। जब हम सिमेट्री की बात करते हैं तो ऐसे दो इक्वल हाफ में डिवाइड होना चाहिए। कुछ और एनिमल्स हो सकते हैं, फिलहाल हम सिमेट्रिकल एनिमल की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं कि सिमेट्री कितने तरह की ये हो सकती है इनकी। तो एनिमल्स।
अब वापस परिभाषा लिखने की बात नहीं बची कि इनमें सिमेट्री होती है, इन्हें दो इक्वल हाफ में बांटा जा सकता है, ये सब बातें समझ में आ गई। अब ये सिमेट्रिकल एनिमल्स की दो कैटेगरी हो सकती है कम से कम, जो आपको जाननी चाहिए, और भी हो सकती है लेकिन मिनिमम दो अभी आप देखें तो एसिमेट्रिकल एनिमल्स में मे हैव, मे हैव इनके पास हो सकती है पहली रेडियल सिमेट्री, रेडियल सिमेट्री, और दूसरी हो सकती है बाइलैटरल सिमेट्री, बाइलैटरल सिमेट्री, द्विपार्श्व सममिति, इसे हिंदी में कहेंगे तो द्विपार्श्व सममिति, और ये रेडियल सिमेट्री यानी अरीय सममिति, अरीय सममिति एक बार लिख दिया हो बच्चे, आप देख लीजिएगा। तो radial symmetry and bilateral symmetry. अच्छा, हिंदी बड़ी समृद्ध भाषा है, कभी-कभी यहाँ पर आपको इसकी जगह पर वो अपने हिसाब से अनुवाद करके कुछ दे देंगे, ठीक है। ट्रांसलेशन कई बार बड़ा उल्टा होता है, गूगल से ट्रांसलेशन किया है ना कई बार, तो मान लो तुमने टाइप किया कि मेरा सर चक्कर खा रहा है, अंग्रेजी में ट्रांसलेट करिए, तो उसने तुरंत बता दिया मान लो कि my head is eating circle. अब क्या करेंगे, तो चबा चबा के दांत से नहीं ना खा रहा है, वहाँ पे आपका दूसरे तरीके से उसका अलग फॉर्मेट होता होगा, आप लोग इंग्लिश ज्यादा जानते होंगे तो कर सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि बहुत हिंदी के लिए परेशान न होइएगा, अंग्रेजी के जो तकनीकी शब्द हैं उन्हें जरूर लिखिए और उन तकनीकी शब्दों से ही आपका कल्याण होगा, क्योंकि हिंदी बहुत समृद्ध भाषा है। सूरज के 1008 नाम कम से कम है, सहस्त्र नाम कहते हैं। अंग्रेजी में सन का पर्यायवाची चार छह ढूंढ लीजिएगा, फिर बताइएगा हमें, ठीक है। तो इस तरीके की समृद्धता जो है वो हिंदी में बहुत ज्यादा है। तो आपके किसी एक वर्ड को आपने रट रखा है, अब उसकी जगह उन्होंने कोई दूसरा हिंदी का वर्ड दे दिया तो फिर फंस जाएँगे आप, आप कहेंगे ये तो पढ़ा ही नहीं। और इंग्लिश में जनरली वो एक दो शब्द फिक्स है, वही पूछे जाते हैं, तो आप कर सकते हैं। तो रेडियल सिमेट्री क्या होती है, नाम बता रहा है, अरीय से तो हम नहीं समझ पाएँगे, लेकिन रेडियल शब्द पे ध्यान दीजिए बच्चे तो आपको समझ में आएगा। रेडियल का मतलब रेडियस, त्रिज्या जिसको बोलते हैं। अब यहाँ पे त्रिज्या सममिति भी लिखी जा सकती थी। अब सोच के देखो, आपने अरीय सममिति खूब बढ़िया से रट लिया, अरीय सममिति रट करके बैठे हैं और त्रिज्य सममिति लिख दिया उसने, आप क्लेम भी नहीं कर सकते। अरी का मतलब रेडियल, रेडियस का मतलब त्रिज्या होता है, तो त्रिज्या की जगह त्रिज्या लिख दिया। तो ये समस्या है हिंदी मीडियम से आप अगर काम करना चाहते हैं, बेशक करिए। आप बाईलैटरल को ऐसे लिखिए बच्चे, कोई समस्या नहीं है। रेडियल को आपको स्पेलिंग का डर लगता है, कौन सा डर भाई? स्पेलिंग का भी तो डर नहीं, बोर्ड का एग्जाम दे रहे हो क्या कि स्पेलिंग गलत हो जाएगी? उच्चारण लिखिए हिंदी में, ठीक है। रेडियल लिखते का है नहीं, कौन मना किया है? रे डी यल हो गया, ऐसे कर लीजिए। तो इजी है, थोड़ा सा, थोड़ी सी दिक्कतें हैं, आप हिंदी की तरफ ज्यादा परेशान होंगे तो कुछ दिक्कतें आपको आ सकती हैं, इसलिए हमने बता दिया, बाकी आपकी मर्जी है। मैं हिंदी बता रहा हूं बीच बीच में। सिमेट्री लिखा था इतनी बार नहीं बताया था, अभी सममिति आपको समझ में आ गया होगा तो आप सममिति देख लें। चलिए अब इसमें क्या होगा, मान लीजिए कोई एक स्फेरिकल बॉडी है, गोल बॉडी है, अच्छा उसको स्फेरिकल सिमेट्री में भी इंक्लूड कर लिया जाता है, मतलब कोई वृत्ताकार रचना है, गोल बॉडी है, और उसके अंदर डेफिनेटली आपको पता है कि एक रेडियस तो होगा ही होगा उसके अंदर, ठीक है। ये मान लीजिए सेंटर है और यहां से ये एक रेडियस हो गया, त्रिज्या जिसको कहते हैं आर। अब यहां से किसी भी त्रिज्या पर आप चक्कू रखिए और उसे काट दीजिए और उसके दो समान भाग बन गए, तो ये हो गया रेडियल सिमेट्री। क्लियर है? किसी भी त्रिज्या पर आप अपनी चक्कू रखिए और उसके ऊपर उसे काट दीजिए उसी लाइन से, तो रेडियस से हो करके आपने इसके डिवाइड किया, तो यानी कि animal cut into two equal half by any radius. किसी भी रेडियस से अगर एनिमल को हम दो इक्वल हाफ में काट सकते हैं तो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आप खीरा भी देख सकते हैं, ठीक है, कोई और चीज भी देख सकते हैं। ये है ऐसे गोल है, लेकिन गोल होने के साथ साथ ये ऐसे है, ऐसे लगा हुआ है, तो आप इसमें भी तो रेडियस आ गया, तो आप ऐसे दो इक्वल हाफ में काट सकते हैं। तो रेडियल सिमेट्री जो मिलेगी वो कहां मिलेगी? तो रेडियल सिमेट्री आपको अगर मिलनी है तो आप देख लीजिए, कुछ सीलेंट्रेट्स में मिलेगी, सीलेंटेरेटा एंड टीनोफोरा में भी मिलेगा। एक एग्जाम्पल और है जो खतरनाक है, जो पूछा जाता है, फाइलम इकाइनोडर्मेटा, स्टारफिश उसमें आती है। तो इकाइनोडर्मेटा में रेडियल सिमेट्री जो है एडल्ट में पाई जाती है, लेकिन लार्वा में, लार्वा में क्या पाई जाती है? बाइलेटरल सिमेट्री। अच्छा एक बात और जान लो कि ये एडवांस कैरेक्टर है, बाइलेटरल सिमेट्री जो है वो अधिक विकसित लक्षण है, एडवांस कैरेक्टर जिसको बोलते हैं, और रेडियल सिमेट्री प्रिमिटिव कैरेक्टर है, प्रारंभिक लक्षण है।
तो यहाँ पे एक एग्जांपल और लिखना पड़ेगा और उसे मैं थोड़ा अलग ही कलर से कर देता हूँ ताकि आपको दिखे। यहाँ पर तो टीनोफोरा और एडल्ट स्टारफिश आ जाए, चाहे इकाइनोडर्मेट आ जाए। अब देखो, बच्चे में बाइलेटरल सिमेट्री, यहाँ पे एग्जांपल मैं अभी लिख दे रहा हूँ, लार्वा ऑफ इकाइनोडर्मेट। इकाइनोडर्मेटा के लार्वा में ये चीज पाई जाती है, बाइलेटरल सिमेट्री, मतलब हम लोगों के जैसा दायां बायां, स्पष्ट है। अच्छा, जब भी बाइलेटरल सिमेट्री होगी ना और रेडियल सिमेट्री का सबसे बड़ा अंतर क्या है ये भी जानते रहिए। हमने पिछले वीडियो में इसीलिए समझा दिया था कि डॉर्सल, एंटीरियर, पोस्टीरियर, वेंट्रल क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ आप समझिए इस बात को कि रेडियल सिमेट्री में जो है कोई भी डॉर्सल और वेंट्रल साइड फिक्स नहीं होगा, ठीक है। लेकिन इसमें बाइलेटरल सिमेट्री में डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट माने स्पष्ट होता है बेटा, स्पष्ट, ठीक है। Distinct dorsal and ventral side होते हैं इसमें, एकदम डिस्टिंक्ट डॉर्सल साइड और वेंट्रल साइड यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो ये आपका जो होता है बाइलेटरल सिमेट्री में ही होता है, हम लोगों का देख लीजिए। अब जैसे अच्छा, जिसमें डॉर्सल और वेंट्रल साइड क्लियर होगा उसमें लेटरल साइड भी क्लियर होगा। लेटरल यानी दायां बायां, डॉर्सल यानी आपको याद होगा पीठ वाला हिस्सा, मैंने बताया था चार पैर पर खड़े होइए, जो हिस्सा आसमान की तरफ वो डॉर्सल, जो जमीन की तरफ वो वेंट्रल। बाकी आपको बताया जा चुका है, तो यहाँ इतने पे ध्यान दें। तो यहाँ पर एक हो गया, और अगर इसका और एग्जाम्पल लिखना चाहते हैं तो बस यहाँ से आपका काम आसान। देखें थोड़ा सा इसको ऊपर लेते हैं, अरे कुछ ज्यादा ही छोटा हो गया। अच्छा अच्छा, तो यहाँ पर अगर देखें, एक तो ये एग्जाम्पल हो गया लार्वा वाला, लार्वा ऑफ इकाइनोडर्मेट, एक ये एग्जाम्पल हुआ। दूसरा, आप फाइलम प्लेटी हेलमिन्थीस से शुरू करिए, प्लेटी हेलमिन्थीस से शुरू करिए और फाइलम कॉर्डेटा तक चले जाइए।
सभी में बाइलेटरल सिमेट्री मिल जाएगी। एक्सेप्शन कहाँ आएगा? इकाइनोडर्मेटा में। वहाँ उसके एडल्ट में जाकर के आपने ये रेडियल सिमेट्री देख लेनी है। तो सिमेट्री मुझे लगता है कि आपको क्लियर हो गई होगी। इसके, इस दो के अलावा भी चीजें हो सकती हैं, मगर फिलहाल हमने कहा कि हम बेसिक्स पर बात कर रहे हैं और ये बेसिक्स की क्लास चल रही है, तो इसलिए आप इसी हिसाब से चलें, ठीक है। चलिए, दो बातें हमने खत्म कर लिया, एक तो सिमेट्री खत्म कर लिया, वापस आते हैं तो हमने यहाँ पर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कंप्लीट कर लिया और एक सिमेट्री कंप्लीट कर लिया। बात आती है जर्मिनल लेयर्स की, जनन स्तर। अब यहाँ पर करने के लिए थोड़ा सा अतिरिक्त कंसंट्रेशन की जरूरत होगी, एक्स्ट्रा बात की रिक्वायरमेंट होगी। और जर्मिनल लेयर्स के साथ साथ हम अगर बताएँ आपको तो ये germinal layers plus fate of blastopore plus coelom, ये तीनों चीजें एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। तीनों चीजें एक दूसरे से पूरी तरह से इंटर रिलेटेड हैं, ठीक है। और इसलिए इन तीनों को हम लोग एक साथ करेंगे तभी क्लियर होगा। तो यहाँ से हम इसको अगली क्लास में कवर करेंगे और तब तक के लिए आप इसको देखते रहें, समझते रहें और कोई दिक्कत हो तो कृपया कमेंट करें, आगे बताते हैं। Thank you.